रक्षा बंधन बाजार में जैपुर की राखी से लेकर सोने चांदी की बनी राखियों की काफी डिमांड है यहां के राखी बेचने वाले व्यापारियों ने इस बार जैपुर, कॉलकाता, दिल्ली, मुंबई, सहित, कई बड़े शहरों से राखियां मंगवाई है इन व्यापारियों का मानना है कि इस बार राखी का कारोबार करोडों में होने की उमीद है हमारे संबाद्धाता प्तेतम पांडे ने आज भागलपुर के बाजार का रुख किया यह जानने के लिए कि कैसी है इस बार राखी बाजार की रुणड़ रख्षाबंदन का तेवार आ चुका है और इस बार दो दिन 331 अगस्त को रख्षाबंदन मनाया जाएगा और इसी उपलक्ष पे बाजार राखियों से सच चुका है और जगह जगह से तरह तरह के बिभिन तरीकों का राखी आया हुआ है और दुकानदार अपने दुकान में सजा रखे हैं और आप देख सकते हैं तरह तरह के राखी उपलक्ष हैं बहुत जगह से बिसिकली कलकेटा से जैपूर से लोग राखी मंगवा रहे हैं और इसी एक और नई बात है इस वार राखी का ट्रेडिसल चेंज हो चुका है इस वार सराफा वेवसायों ने सोने और चानी की परत पे लगा के राखियों का सेल कर जो जैपूर से राखियां आई हैं और कलकटा से उन वेवसायों से बात करते हैं चलिए चलते हैं उनसके पास बताईए वहां कैसा मार्केट है इस वार राखी का मार्केट ठीक है बढ़ियां ठीक है जी लब कैसा लग रहा है पिछले साल के बनिश्पत में इस वार अच्छा मार्केट वेल्यू इस बार और राखी सब इस बार फैंसी सब आया हुआ है तो बहुत दूर दूर से कहां कहां से हुआ है कलकटा से आये हैं जैपूर से आया हुआ है कुछ दिल्ली से भी आया हुआ है माल तो इस वार कैसा है मतलब विक्री कैसा हो रहा है अच्छा विक्री है अगले साल से अ बाजार में चान्दी की राखियां बनकर सच गई हैं, सोने की राखियां भी तैयार की जा रही हैं, जैपुर की राखी अलग-अलग डिजाइनों में हैं, जिस पर सोने चान्दी की परत और नग जड़े हुए हैं। इनके अलावा बच्चों के लिए कार्टून केरेक्टर पर आधारित राखियां भी खूब बिक रही हैं। बुल मिलाकर ये उमीद की जा रही है कि राखी का ये त्योहार इस बार कारुबारियों के लिए भी बहतर साबित होगा। भागल पुष से न्यूस फॉर इंडिया के लिए प्रीतम पांडिय की रिपोर्ट।